Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 21 है और आज हम इस वीडियो में आगे कंटिन्यू करते हैं अगस्त मंथ की जो एंट्री है इनको tally prime सॉफ्टवेयर में पूरा कंप्लीट करेंगे। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो tally prime में सबसे पहले यहाँ पर हम कंपनी ओपन करते हैं Case Study 1, जहाँ पर हम एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। और जैसा कि आपको याद होगा कि हमने पिछले वीडियो में यहाँ पर जुलाई तक की एंट्री कंप्लीट कर ली थी, लेकिन डेट चेंज करना भूल गए थे, इसलिए यहाँ पर जून और जुलाई दोनों मंथ की एंट्री जून डेट पर ही हो गई थी, ठीक है। तो हमने इसके बारे में आपको समझाया भी था। यहाँ पर आगे हम कंटिन्यू करते हैं, अगस्त से एंट्री करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर चलते हैं वाउचर्स में और डेट चेंज करते हैं। यहाँ पर एफ टू बटन प्रेस किया, एक माइनस आठ यानी कि एक अगस्त, तो यहाँ पर फर्स्ट अगस्त हमने सेट कर दिया, एक माइनस आठ, तो यहाँ पर अगस्त जो है डेट सेट हो गई है, ठीक है। सबसे पहले डेट चेंज करनी है, आपको याद रखना है। फिर उसके बाद यहाँ पर अगस्त का पहला क्वेश्चन है, mister Verma paid by cheque six thousand for insurance of fixed assets, यानी कि मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, छः हज़ार रुपये चेक द्वारा पेमेंट किया है। क्यों किया है? इंश्योरेंस ऑफ फिक्स्ड असेट्स, यानी कि फिक्स्ड असेट्स जो इनकी स्थायी संपत्तियां हैं, आपको याद होगा, उनका इन्होंने क्या किया है, इंश्योरेंस करवाया है। अब इंश्योरेंस क्या होता है आपको पता है, किसी भी चीज़ का जब हम इंश्योरेंस करवाते हैं तो अगर वो चीज़ खराब हो जाती है या कोई दिक्कत होती है तो इंश्योरेंस कंपनी उसका पैसा हमें देती है, ठीक है। तो यहाँ पर छः हज़ार रुपये जो है इन्होंने पे किया है, इंश्योरेंस करवाया है। तो इसका जो पीरियड है वो यहाँ पर आप देखेंगे, the period of insurance is from first August two thousand twenty to thirty first July two thousand twenty one, यानी कि यहाँ पर इसका पूरा कंप्लीट जो पीरियड है वो वन ईयर यानी कि ट्वेल्व मंथ का है, ठीक है। तो यहाँ पर बारह महीने का इन्होंने एक साथ एडवांस जमा कर दिया। वैसे तो इनका पाँच सौ रुपये पर मंथ हुआ, क्योंकि छः हज़ार रुपये अगर बारह महीने का होगा तो पाँच सौ रुपये पर मंथ हुआ। तो अगर ये पाँच सौ रुपये पर मंथ जो है वो इंश्योरेंस पे करते तो ये एक्सपेंसेज में जाता, यानी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज में चला जाता, क्लियर है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने एडवांस कर दिया है तो ये हमारा हो जाएगा प्रीपेड इंश्योरेंस। क्या हो जाएगा? प्रीपेड इंश्योरेंस। आपको पता है इससे पहले हमने प्रीपेड सब्सक्रिप्शन वाली एक एंट्री की थी, प्रीपेड जनरल सब्सक्रिप्शन वाली, ठीक है, जुलाई में किया था, याद होगा, बिल्कुल वैसी ही है, लेकिन यहाँ पर अब की बार फिक्स्ड असेट का इंश्योरेंस किया है। तो हम प्रीपेड इंश्योरेंस यहाँ पर रहेगा हमारा, डेबिट में हो जाएगा प्रीपेड इंश्योरेंस, ठीक है, प्रीपेड इंश्योरेंस, और क्रेडिट में यहाँ पर हमारा हो जाएगा H D F C bank, क्योंकि हम एच डी यानी कि चेक से पेमेंट कर रहे हैं, क्लियर है। और लेजर यहाँ पर प्रीपेड इंश्योरेंस का बनेगा और ये अंडर जाएंगे करंट असेट्स के। क्यों जाएंगे? क्योंकि हम यहाँ पर जो है प्रीपेड कर रहे हैं। इसको हम बताया था हमने कि लोन्स एंड एडवांस में भी रख सकते हैं, लेकिन इसको हम करंट असेट्स में रखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये इस टाइप की एंट्री बहुत ज़्यादा नहीं है, बस ये कि या दो या तीन ही है बस, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा ग्रुप की ज़रूरत नहीं है, तो सीधे करंट असेट्स में हम इसको कर सकते हैं। वाउचर यहाँ पर पेमेंट हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर इस एंट्री को फटाफट करते हैं प्रैक्टिकली। तो यहाँ पर डेबिट में आपका यहाँ पर होगा प्रीपेड इंश्योरेंस और लेजर यहाँ पर बनेगा प्रीपेड इंश्योरेंस का। अंडर जाएंगे ये करंट असेट्स के अंडर, किसके जाएंगे? करंट असेट्स का सेंटर नो रहेगा। और फाइनली इसको यहाँ पर हम एक्सेप्ट करते हैं। कितना है? छः हज़ार रुपये। एंटर किया, क्रेडिट में H D F C bank हो जाएगी और यहाँ पर इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये कंप्लीट हो गई।
अगला question, mister Verma received thirty thousand in cash as consulting revenue from ABC computer, ठीक है। मिस्टर वर्मा ने तीस हज़ार रुपये कैश जो है वो प्राप्त किया है। अब आपको पता चल गया होगा यहाँ पर ये इनकम हुई है कंसल्टिंग रेवेन्यू, ठीक है। तो यहाँ पर कंसल्टिंग रेवेन्यू ये क्रेडिट हो जाएगा और कैश यहाँ पर जो है डेबिट हो जाएगा। लेजर किसी के नहीं बनेंगे, क्यों? क्योंकि ये दोनों ही पहले बन चुके हैं, ठीक है। वाउचर यहाँ पर हो जाएगा रिसिप्ट, वाउचर क्या होगा? रिसिप्ट, क्योंकि पैसा यहाँ पर हमें प्राप्त हो रहा है। क्लियर है। चलिए यहाँ पर वाउचर रिसिप्ट हो गया, क्रेडिट में यहाँ पर आपका कंसल्टिंग रेवेन्यू हो जाएगा, ठीक है। और कितना है? तीस हज़ार रुपये है, ठीक है, तीस हज़ार। डेबिट में यहाँ पर कैश हो जाएगा और इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, एक बार कंफर्म कर लेते हैं। अमाउंट तीस हज़ार था, हाँ ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन में मिस्टर वर्मा पेड सैलरी, यहाँ पर इन्होंने सैलरी पे की है और इसमें कोई भी अमाउंट ऐसा कुछ नहीं लिखा है, ठीक है। तो इसका सीधा मतलब है कि यहाँ पर पूरी पूरी सैलरी पे की गई है बाई चेक यानी चेक द्वारा। तो आपको पता है कि सैलरी हमें कितनी पे करनी है। वाउचर यहाँ पर पेमेंट होगा, डेबिट में सैलरी होगा। अगर नहीं पता तो क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो देख सकते हैं, अप्रैल मंथ में वहाँ पर बताया गया है। टोटल बारह हज़ार रुपये सैलरी हमें पे करनी है और सैलरी हो गया शुभम हो गया, शुभम का कितना होगा? शुभम का था सात हज़ार पाँच सौ रुपये। अब आप सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता चलेगा, तो जाहिर सी बात है कि जब आप रियल वर्क कर रहे होंगे तो वहाँ पर किसको कितनी सैलरी मिल रही है ये आपको कोई ना कोई बताएगा या फिर आपको पता होगा, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर गीता हो जाएंगे पैंतालीस सौ रुपये से और इस एंट्री को यहाँ पर हम एक्सेप्ट करते हैं H D F C bank, क्योंकि चेक्स द्वारा पेमेंट किया गया है, ये हमने कंट्रोल ए कर दिया, एंट्री एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर आई थिंक ये समझ आ गया होगा कि हमें सैलरी जो है वो किसको कितनी दी गई कैसे पता चलेगा, या तो आपको पता होगा या फिर अगर आप एज अ एम्प्लॉई हैं तो वहाँ पर आपको बताया जाएगा, ठीक है। फिर mister Verma paid office rent, यानी कि यहाँ पर रेंट दिया गया है वो भी चेक द्वारा है, तो इस रेंट हमें पता है पच्चीस सौ रुपये है, तो यहाँ पर डेबिट में आपका रेंट हो जाएगा पच्चीस सौ रुपये और क्रेडिट में यहाँ पर H D F C bank हो जाएगा क्योंकि चेक से ही पेमेंट किया गया था। क्लियर है। अगला question, mister Verma withdraw twenty five thousand from H D F C bank. Mister Verma ने क्या किया है? विड्रॉ किया है पच्चीस हज़ार रुपये from H D F C bank, यानी बैंक से पैसा इन्होंने निकाला है, बैंक से विड्रॉ किया है, ठीक है। एक चीज़ का ध्यान रखना, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं अभी भी, अगर यहाँ पर क्वेश्चन में आगे होता फॉर पर्सनल यूज, ठीक है, अगर यहाँ पर आगे होता फॉर पर्सनल यूज तब यहाँ पर आपका वाउचर होता पेमेंट और फिर उसकी एंट्री होती डेबिट में आपका विड्रॉ होता और क्रेडिट में जो है H D F C bank होता, ठीक है। डेबिट में क्या होता? विड्रॉ होता और क्रेडिट में क्या होता है? H D F C bank होता। क्लियर है, बात समझ आई? जब यहाँ पर फॉर पर्सनल यूज होता तब और वाउचर पेमेंट होता, लेकिन यहाँ पर फॉर पर्सनल यूज ऐसा नहीं है। इसका मतलब है कि मिस्टर वर्मा ने जो पच्चीस हज़ार रुपये विड्रॉ किए हैं ये बैंक से निकाले हैं, लेकिन ये बिजनेस में ही वापस कैश के रूप में आ गए हैं। क्लियर है। तो यहाँ पर डेबिट में क्या हो जाएगा आपका? कैश हो जाएगा, कितना? पच्चीस हज़ार रुपये से, और क्रेडिट में यहाँ पर आपका H D F C bank होगा क्योंकि बैंक पैसा दे रही है पच्चीस हज़ार, वाउचर यहाँ पर कंट्रा होगा, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर चलिए इस एंट्री को करते हैं।
तो यहाँ पर वाउचर आपका कंट्रा क्रेडिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा H D F C bank, ठीक है। H D F C bank कितना है, पच्चीस हज़ार रुपये है, और डेबिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा, डेबिट में कैश हो गया, ठीक है। इसको भी हम एक्सेप्ट करते हैं, ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई। अगला question, mister Verma paid 750 in cash toward office maintenance, यानी ऑफिस मेंटेनेंस जो कि खर्चा है, वाउचर पेमेंट होगा, आप सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता चल गई होंगी, ठीक है। सात हज़ार सॉरी सात सौ पचास रुपये और क्रेडिट में कैश, और यहाँ पर इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। अगला question, mister Verma raised an invoice for fifty thousand on media live production for service provided, यानी कि मीडिया लाइव प्रोडक्शन को इन्होंने क्या किया है, सर्विस प्रोवाइड की है, लेकिन इन्होंने अभी नगद पेमेंट नहीं किया है, तो यहाँ पर उधार हो गया। तो आपको पता है इसमें डेबिट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएंगे मीडिया लाइव प्रोडक्शन, ठीक है। मीडिया लाइव प्रोडक्शन डेबिट होंगे क्योंकि ये सन्ड्री डेबिटर हैं, सर्विस पाने वाले, इन्होंने पेमेंट नहीं दिया हमें। और क्रेडिट में यहाँ पर हो जाएगा कंसल्टिंग रेवेन्यू, क्योंकि इनकम तो हमारी हुई ही है, ठीक है, नगद नहीं मिला लेकिन इनकम हुई है, क्लियर है। वाउचर यहाँ पर आपका हो जाएगा, वाउचर यहाँ पर आपका जनरल होगा क्योंकि ये एंट्री उधार है, ठीक है, तो जनरल वाउचर हो जाएगा। और मीडिया लाइव प्रोडक्शन का लेजर बनेगा, अंडर जाएंगे सन्ड्री डेबिटर के, किसके अंडर जाएंगे, सन्ड्री डेबिटर, क्योंकि हम जब किसी को उधार देते हैं तो वो सन्ड्री डेबिटर में जाता है, क्लियर है। कंसल्टिंग रेवेन्यू का लेजर ऑलरेडी बना है, कई बार ये यूज भी हुआ है डायरेक्ट इनकम के अंतर्गत, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इसको फटाफट करते हैं। तो यहाँ पर वाउचर आपका हो जाएगा जनरल, और डेबिट में यहाँ पर आपके होंगे मीडिया लाइव प्रोडक्शन, लेजर बनाते हैं मीडिया लाइव प्रोडक्शन का, और ये अंडर जाएंगे सन्ड्री डेबिटर के अंडर, किसके जाएंगे, सन्ड्री डेबिटर, और एंटर करते हैं maintenance bill by bill detail, यहाँ पर इसको हम यस करेंगे, और एक सेकंड यहाँ पर, और फाइनली इसको यहाँ पर हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। इनका अमाउंट कितना है, पचास हज़ार रुपये है, पचास हज़ार हो गया। और यहाँ पर क्या है, न्यू रेफर ट्रांजेक्शन, यानी कि नया ट्रांजेक्शन है, तो न्यू रेफर ट्रांजेक्शन हो गया, एंटर करते हैं। और क्रेडिट में यहाँ पर क्या होगा, क्रेडिट में यहाँ पर कंसल्टिंग रेवेन्यू होगा, ठीक है, क्योंकि हमारी पचास हज़ार की ये इनकम हुई है, ठीक है, नगद नहीं मिला वो अलग बात है। अगला question, mister Verma paid 950 in cash toward electricity charge, यानी इलेक्ट्रिसिटी बिल दिया है, और साथ ही साथ यहाँ पर मोबाइल फ़ोन जो है मतलब टेलीफोन का बिल दिया है, लेकिन ये चेक में दिया है और ये कैश में दिया है, क्लियर है। तो अगर हम चाहें तो दोनों को एक में कर सकते हैं, मतलब इसमें कैश है इसमें चेक है, फिर भी हम दोनों को एक ही क्वेश्चन में मतलब एक ही बार में एक ही वाउचर पर एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। आपको हम करके भी दिखाएंगे, लेकिन आपको नहीं करना है, हम इसलिए करके दिखा रहे हैं ताकि इन फ्यूचर अगर आपको पता मतलब ये सारी चीज़ें पता रहे कि हम इस तरह से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों एंट्रियाँ एक साथ करके दिखाते हैं आपको। देखिए वाउचर पेमेंट होगा दोनों में, डेबिट में एक बार आपका हो जाएगा इलेक्ट्रिसिटी बिल यानी इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज, कितना अमाउंट है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज का, नौ सौ पचास रुपये है, तो यहाँ पर नौ सौ पचास रुपये। दूसरी बार फिर से डेबिट होगा, फिर से डेबिट होगा आपका टेलीफोन एक्सपेंसेज, टेलीफोन एक्सपेंसेज कितना है देख लेते हैं, टेलीफोन एक्सपेंसेज आपका है इक्कीस सौ रुपये, ठीक है, और यहाँ पर ये चेक द्वारा दिया गया है तो ये इक्कीस सौ रुपये हो गया। क्रेडिट में यहाँ पर हम एक बार कर देंगे कैश को, कैश एक बार क्रेडिट में नौ सौ पचास करेंगे और दूसरी बार क्रेडिट में यहाँ पर हम कर देंगे H D F C bank को इक्कीस सौ रुपये। तो आई थिंक समझ में आ गई होगी बात, हमने एक ही पेमेंट वाउचर पर दोनों एंट्रियाँ कर दी, ये इलेक्ट्रिसिटी डेबिट और ये क्रेडिट में उतना ही कैश हुआ, यहाँ पर टेलीफोन और ये H D F C bank, clear है। लेकिन आपको अलग अलग करना है, ध्यान रखना है इस बात का, हमने एक में कर दिया ताकि आपको पता चले कि इस तरह से भी किया जा सकता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इसको भी एक्सेप्ट करते हैं, ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई।
अगला क्वेश्चन है, Media Live Production settled the bill for a final amount of 48,000 by paying rupees 20,000 in cash and rupees 28,000 by cheque. यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि मीडिया लाइव प्रोडक्शन ने जो है अपना पूरा बिल जो है वो सेटल कर दिया, यानी कि फाइनल अमाउंट पे कर दिया है, लेकिन फाइनल अमाउंट पे कितना किया है, अड़तालीस हज़ार रुपये, जिसमें बीस हज़ार रुपये इन्होंने पे किया है कैश यानी कि नगद, और अट्ठाईस हज़ार रुपये पे किया है चेक द्वारा। लेकिन अगर यहाँ पर हम रेफर ट्रांजेक्शन नंबर 54 जहाँ पर ये एंट्री आई थी वहाँ पर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये पचास हज़ार की एंट्री थी, यानी मीडिया लाइव प्रोडक्शन के अकाउंट में कितना था, पचास हज़ार रुपये ये संडे डेबिटर थे। क्लियर है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने पे अड़तालीस हज़ार ही किया है, लेकिन साथ साथ में ये भी यहाँ पर बताया गया है कि पूरा बिल जो है वो सेटल कर दिया और फाइनल अमाउंट पे किया है। इसका मतलब जो दो हज़ार रुपये है वो कहाँ गया, तो देखिए दो हज़ार रुपये जो है वो डिस्काउंट हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा, डिस्काउंट हो जाएगा। अब पता कैसे चला कि डिस्काउंट हो गया, तो देखिए रियल वर्क होगा तब तो आपको पता चलेगा ही, क्योंकि वहाँ पर आप खुद डिस्काउंट कर रहे होंगे। लेकिन यहाँ पर कैसे पता चलेगा, तो अगर यहाँ पर मेंशन है कि पूरा बिल जो है वो सेटल कर दिया गया और फाइनल अमाउंट पे कर दिया गया फोर्टी एट थाउजेंड, तो इसका सीधा मतलब है कि अगर इनका अमाउंट ज़्यादा है यानी फिफ्टी थाउजेंड है तो दो हज़ार रुपये डिस्काउंट हो जाएगा, वो अमाउंट हम डिस्काउंट में डालेंगे। क्लियर है। अगर क्वेश्चन इस तरह से होता है, Mister Verma received a cash forty eight thousand from Media Live Production, यानी मीडिया लाइव प्रोडक्शन से ये अड़तालीस हज़ार रुपये प्राप्त कर रहे होते हैं, लेकिन आगे और कुछ नहीं लिखा होता फाइनल सेटलमेंट या ऐसा करके, तो इसका मतलब था कि दो हज़ार रुपये अभी भी बाकी है। फोर्टी एट थाउजेंड की एंट्री कर देते, दो हज़ार अभी भी बाकी दिखाता, लेकिन यहाँ पर फाइनल अमाउंट है इसलिए हमें पूरा इनके अमाउंट से पचास हज़ार रुपये हटाने हैं, ठीक है, जो कि ये डेबिट है। तो हमें यहाँ पर किस तरह से एंट्री करनी है, तो देखिए यहाँ पर आपका डेबिट में कैश, मतलब ये तो कैश तो आपका डेबिट हो ही जाएगा, कैश हो जाएगा आपका डेबिट कितना, यहाँ पर हो जाएगा बीस हज़ार रुपये, कितना, बीस हज़ार रुपये। दूसरी बार यहाँ पर फिर से डेबिट हो जाएगा H D F C bank, क्योंकि हमें चेक भी मिल रहा है, पैसा पाने वाली है बैंक, कितना, अट्ठाईस हज़ार रुपये। क्लियर है। तीसरी बार यहाँ पर फिर से डेबिट होगा, वो होगा डिस्काउंट। क्या होगा, डिस्काउंट, क्योंकि हम डिस्काउंट कर रहे हैं और डिस्काउंट कितना कर रहे हैं, दो हज़ार रुपये का, ठीक है। डिस्काउंट कैसे पता चला हमने बता दिया, ठीक है। तो यहाँ पर तीन बार डेबिट होगा, एक बार आपका क्रेडिट होगा मीडिया लाइव प्रोडक्शन। कितना, मीडिया लाइव प्रोडक्शन में यहाँ पर हम अड़तालीस नहीं रखेंगे बल्कि पचास रखेंगे, पूरा पचास हज़ार रुपये। क्यों, क्योंकि ये पचास हज़ार से डेबिट थे और पचास हज़ार यहाँ क्रेडिट हो गया, तो मीडिया लाइव प्रोडक्शन जीरो हो जाएंगे। अब यहाँ पर मीडिया लाइव प्रोडक्शन वैसे दे तो अड़तालीस हज़ार रुपये रहे हैं, तो रूल के हिसाब से क्रेडिट में मीडिया लाइव प्रोडक्शन अड़तालीस हज़ार होना चाहिए, लेकिन दो हज़ार डिस्काउंट भी हो रहा है तो टोटल पचास हज़ार इनका अमाउंट जो है एडजस्ट कर देंगे। और डेबिट में यहाँ पर डिस्काउंट दो हज़ार ये हो जाएगा, इधर का भी आपका पचास हज़ार हो गया और ये भी क्रेडिट का भी आपका पचास हज़ार हो जाएगा। इसमें लेजर किसका बनेगा, तो देखिए मीडिया लाइव प्रोडक्शन का तो बनेगा नहीं, कैश बैंक का तो बनेगा नहीं, इसमें बनेगा डिस्काउंट का। डिस्काउंट जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज में। क्यों, क्योंकि यहाँ पर अगर हम हमें मिलना था पचास हज़ार रुपये, हमें मिलना था पचास हज़ार, लेकिन मिला अड़तालीस हज़ार रुपये, तो यहाँ पर दो हज़ार रुपये वो हमारा क्या हो गया, डिस्काउंट हो गया, यानी कि खर्चा, वो एक्सपेंसेज माना जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा दो हज़ार रुपये जो है ये एक्सपेंसेज माना जाएगा, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज में जाएगा। I think समझ में आ गया होगा। तो चलिए यहाँ पर इस एंट्री को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर वाउचर यहाँ पर आपका रिसिप्ट होगा और क्रेडिट में यहाँ पर आपके हो जाएंगे media live production. Media live production कितना, पचास हज़ार रुपये से, पचास हज़ार रुपये से।
एंटर करेंगे तो यहाँ पर मेथड ऑफ एडजस्टमेंट जो कि हम एडजस्ट करेंगे AGST रेफर ट्रांजैक्शन, और यहाँ पर एंटर करेंगे, ये पचास हज़ार एडजस्ट हो गए। डेबिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा कैश, कैश कितना है बीस हज़ार रुपये है। दूसरी बार डेबिट में आपका H D F C bank, H D F C bank अट्ठाईस हज़ार रुपये है। तीसरी बार ऑटोमेटिक जो है यहाँ पर डेबिट आ जाएगा और यहाँ पर हम बनाएंगे लेजर डिस्काउंट एक्सपेंसेज का। तो डिस्काउंट एक्सपेंसेस अंडर ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। क्लियर है, not applicable, cost centre not applicable, और ये हम एंट्री एक्सेप्ट कर लेंगे। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर हम डिस्काउंट जो है वो दे रहे हैं तो डिस्काउंट एक्सपेंसेस ये इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में गया, लेकिन अगर हमें किसी को पेमेंट देना होता और डिस्काउंट हो जाता तो वो हमारा डिस्काउंट रिसीव्ड होता और वो हमारा जाता इनडायरेक्ट इनकम में। किसमें जाता? इनडायरेक्ट इनकम में जाता। क्लियर है। चलिए तो यहाँ पर इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, ये एंट्री कंप्लीट हो गई। अगला question, mister Roma withdraw seven thousand cash for personal use. देखिए यहाँ पर ये पर्सनल यूज के लिए यानी कि निजी खर्च के लिए पैसा निकाल रहे हैं, तो यहाँ पर ये एंट्री पेमेंट वाउचर पर जाएगी। वाउचर पेमेंट डेबिट में यहाँ पर विड्रॉल हो जाएगा कितना, सात हज़ार रुपये, और क्रेडिट में यहाँ पर कैश क्योंकि ये नगद ले रहे हैं। क्लियर है। चलिए ये एंट्री भी हो गई। अगला question, mister Verma received thirty thousand by cheque from Alphatech solution, यानी मिस्टर वर्मा ने तीस हज़ार रुपये का चेक जो है वो रिसीव किया है। किससे रिसीव किया है? अल्फाटेक सोल्यूशन से। तो आपको याद होगा अल्फाटेक सोल्यूशन पर हमारा तीस हज़ार रुपये बकाया था, तो यहाँ पर वाउचर रिसिप्ट हो जाएगा। ठीक है, वाउचर क्या होगा, रिसिप्ट होगा, क्योंकि हमें पैसा प्राप्त हो रहा है। किससे प्राप्त हो रहा है? अल्फाटेक सोल्यूशन, अल्फाटेक सोल्यूशन। इनका कितना बाकी है, तीस हज़ार रुपये। ठीक है, तीस हज़ार रुपये हो गया। और यहाँ पर हम एडजस्ट करेंगे इसको, यहाँ पर देखिए बकाया बैलेंस इनका पहले से था, एडजस्ट हो गया और चेक मिल रहा है इसलिए डेबिट में H D F C bank हो जाएगा। क्लियर है। इनको देखिए हमने कोई भी डिस्काउंट नहीं दिया है, तो यहाँ पर पूरा पूरा अमाउंट इन्होंने पे कर दिया, जीरो हो गया। चलिए फिर उसके बाद अगला लास्ट क्वेश्चन है, mister Verma reimburse conveyance bill. यहाँ पर कन्वेंस एक्सपेंसेज हुआ है, कितना हुआ है, बारह सौ रुपये। ठीक है, और ये इन कैश यानी नगद हुआ है, तो आपको पता चल गया होगा। वाउचर पेमेंट डेबिट में यहाँ पर कन्वेंस एक्सपेंसेज हो जाएगा। कन्वेंस एक्सपेंसेज कितना है, बारह सौ रुपये था शायद, देख लेंगे। और क्रेडिट में यहाँ पर कैश हो जाएगा और इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे। ठीक है, एक बार कंफर्म कर लेते हैं, हाँ बारह सौ रुपये ही था, ठीक है। तो यहाँ पर अगस्त मंथ की एंट्री हमने पूरी कंप्लीट कर दी। फिर यहाँ पर आप डे बुक और ट्रायल बैलेंस ये सारी चीज़ देख सकते हैं। चलिए फटाफट जो है ट्रायल बैलेंस को हम मैच कर लेते हैं, देखते हैं कोई दिक्कत तो नहीं है। तो यहाँ पर वापस आते हैं और चलते हैं सीधे डी टी। ठीक है, शॉर्टकट की ट्रायल बैलेंस में पहुँचने की क्या है, डी एन टी। डी मतलब यहाँ पर आप डिस्प्ले की शॉर्टकट हमने बताया था। शॉर्टकट की आप कैसे पहचानेंगे, तो हमने बताया था कि यहाँ पर जैसे क्रिएट या अल्टर या जो भी यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन दिख रहे हैं, इसमें से जो लेटर कैपिटल है और उसका थोड़ा सा कलर चेंज है वही उसकी शॉर्टकट की है। जैसे सी है इसकी, इसकी ए है, इसकी एच है, इसकी वी है, इसकी के है। ठीक है, इसी तरह से डिस्प्ले की डी है। ठीक है, तो यहाँ पर हम सीधे प्रेस करेंगे डी बटन और चले जाएंगे डिस्प्ले में। फिर ट्रायल बैलेंस की टी है तो यहाँ पर टी बटन प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से हम स्पीड से ये काम कर सकते हैं। डी टी प्रेस कर दिया, फटाक से ट्रायल बैलेंस ओपन, अल्ट के साथ एफ वन से ये पूरा डिटेल में आ जाएगा। क्लियर है। तो यहाँ पर चेक करते हैं, पहले यहाँ पर ग्रैंड टोटल चेक करते हैं। टोटल है पाँच लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। हाँ, पाँच लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ है, ठीक है। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस निन्यानवे दो सौ है, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस आपका निन्यानवे दो सौ है। इनकम जो है दो सत्तर है, तो यहाँ पर दो सत्तर है, ठीक है। यहाँ पर आपका करंट असेट्स है तीन उनसठ आठ सौ, तो तीन उनसठ आठ सौ।
फिर यहाँ पर कैश बैंक को चेक कर लेते हैं, एक अट्ठासी तीन सौ, एक पैंतीस सौ, तो यहाँ पर एक अट्ठासी तीन सौ, एक पैंतीस सौ ठीक है। फिक्स्ड असेस तो आपका वही चला आ रहा है तिरासी पाँच सौ और ये तैंतीस हज़ार तीन लाख पचपन, ठीक है। तो यहाँ पर तैंतीस तीन लाख पचपन ठीक है, सारी चीज़ें सही है, ट्रायल बैलेंस पूरा सही है। बाकी रिपोर्ट्स आप चेक करना, आपको अच्छे से पता चल गया होगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारे जो भी वीडियो लेक्चर या फिर PDF notes हैं, सारा कंटेंट जो है वो पूरा कंप्लीट फ्री है। तो अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा account number, IFSC code and UPI ID and QR code दिया गया है। आप जो भी आपको उचित लगता है आप पे कर सकते हैं। अगर आप सक्षम हैं तो ज़रूर पे करें। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.